सालों पहले वरुन परवत के पास एक राज्य बसा हुआ था उस राज्य में एक बड़ा सा सांप मंद्विश भी रहता था बूरा होने की वज़े से वह आसानी से अपना शिकार धून नहीं पाता था एक दिन उसने तरकीब सोची वो तुरंत मेंधकों से भरे हुए एक तालाब के पास पहुँच गया वहाँ वो दुखी सा होकर एक पत्थर के उपर बैग गया तभी पास के पत्थर पर बैठे एक मेंधक ने उसे देखा उस मेंधक ने थोड़ी देर बाद सांप से पूछा चाचा, क्या बात है? आज आप खाने की तलाश नहीं कर रहे हैं अपने लिए भोजन नहीं जुटाएंगे इतना सुनते ही सांप ने रोनी सी सूरत बनाकर मेंधक को कहानी सुनाई सांप ने कहा, मैं आज भोजन की तलाश में किसी मेंधक के पीछे पीछे जा रहा था अचानक से मेंधक ब्राहमनों के जुन में जाकर छुप गया मेंधक को भोजन बनाने के चक्कर मैंने गलती से एक ब्राहमन की बेटी को कात दिया जिससे उसकी मौत हो गई इससे नाराज होकर ब्राहमन ने मुझे श्राप दे दिया उन्होंने मुझे श्राप देते हुए कहा कि तुझे अपना पेट भरने के लिए मेंधकों की सवारी बनना पड़ेगा इसी वजए से मैं इस तालाब के पास आया हूँ ये बात सुनते ही वह मेंधक तुरंट तालाब के अंदर गया और अपने राजा को सारी बाते बताई राजा कहानी सुनकर हैरान हुआ पहले तो उसे बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ लेकिन कुछ देर सोच विचार करने के बाद मेंधकों का राजा जलपाग तालाब से बाहर निकल कर एकदम कूदते हुए सांप के फण पर जाकर बैठ गया राजा को ऐसा करते हुए देखकर अण्य मेंधकों ने भी ऐसा ही किया सांप समझ गया था कि मेंधक अभी मेरी परीक्षा ले रहे हैं सांप भी बिना विचलित हुए आराम से सब को अपने फन पर कूदने दे रहा था और उन्हें गुमा रहा था इसके बाद मेंधकों के राजा ने कहा जितना मज़ा मुझे सांप की सवारी करके आया उतना मुझे आज तक किसी की सवारी करके नहीं आया मेंधकों का भरोसा जीतने के बाद अब धीरे धीरे सांप रोज मेंधकों की सवारी बनने लगा कुछ दिन बाद चतुर सांप ने अपने चलने की गती थोड़ी धीमी कर दी ये देखकर मेंधकों के राजा जलपाप ने पूछा हे सर्प तुम्हारी चाल इतनी धीमी क्यों है इसके जवाब में सांप ने कहा एक तो मैं बूरा हूँ और ब्राहमन की श्राप की वज़े से बहुत दिनों से भूखा भी हूँ इसी वज़े से मेरी गती कम हो गई है इतना सुनते ही राजा ने कहा तुम छोटे-छोटे मेधक को खालो ये सुनकर मन ही मन सांप बहुत प्रसन हुआ उसने कहा, राजन मुझे ब्राहमन का श्राप है मैं मेधक खा नहीं सकता हूँ लेकिन अगर आप कहते हैं तो मैं खा लेता हूँ ऐसा करते-करते वह रोज छोटे-छोटे मेधक खाने लगा और वह तंदुरोस्त हो गया अब सांप को रोज बिना किसी मेहनत के खाना मिल रहा था सांप काफी प्रसंद था मेधक सांप की चाल अब तक नहीं समझ पाए थे मेधक के राजा को भी सांप की इस साजश की भनक नहीं लगी होते होते एक दिन सांप ने मेधक के राजा जलपात को भी खा लिया और तालाब में रहने वाले सारे मेंधकों के वंच का नाश कर दिया कहानी से सीख, किसी भी शत्रू की बात का जल्दी से भरोसा नहीं करना चाहिए इससे खुद की और अपने लोगों की हानी होना निश्चित है लाइक, कॉमेंट, शेयर, सब्सक्राइब, देखने के लिए धन्यवाद